Hello friends, welcome back my YouTube channel biology science. आज हम आप लोगों को सरल ऊतक और जटिल ऊतक में अंतर बताएंगे, अर्थात सिंपल टिश्यू और Complex tissue में अंतर बताएंगे। तो पूरी जानकारी के लिए मेरा पूरा वीडियो अंत तक ध्यान से देखिए और यदि अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। चलिए शुरू करते हैं। तो सरल ऊतक प्रायः एक ही प्रकार की कोशिकाओं का बना होता है। मतलब जो सरल ऊतक होता है, जो सिंपल टिश्यू होता है, वो प्रायः एक ही प्रकार की कोशिकाओं का बना होता है या एक जैसी कोशिकाओं का बना होता है। और सरल ऊतक की कोशिकाएं विशिष्ट कार्य करने के लिए स्थायी रूप और आकार ले लेती हैं। यानी जो सरल ऊतक की कोशिकाएं होती हैं ये कुछ विशेष कार्यों को करने के लिए स्थायी रूप या परमानेंट रूप ले लेती हैं और आकार ले लेती हैं। उदाहरण के रूप में जैसे पैरेन्काइमा, कॉलेनकाइमा है या स्क्लेरेन्काइमा है, यानी मृदुऊतक, स्थूल कोणोतक और दृढ़ोतक, ये सरल ऊतक के प्रकार होते हैं। इनका अंतर भी मैंने एक वीडियो में अपलोड किया है और इनके बारे में डिटेल में मेरे चैनल में वीडियो अलग से अपलोडेड है, वहां से आप देख सकते हैं। फिर आते हैं जटिल ऊतक में। तो जटिल ऊतक जो होता है वो एक से अधिक प्रकार की कोशिकाओं से मिलकर बने होते हैं, अर्थात इसके प्रकार कौन-कौन से होंगे, जाइलम और फ्लोएम। तो जाइलम और फ्लोएम ऐसे ऊतकों के उदाहरण होते हैं, यानी ये जटिल ऊतक होते हैं। जाइलम जो जड़ों द्वारा अवशोषित जल और खाद्य पदार्थों को पेड़ पौधों के विभिन्न भागों तक पहुंचाता है, और इसी तरह से फ्लोएम जो पत्तियों द्वारा बना भोज्य पदार्थ पेड़ पौधों के अन्य भागों तक पहुंचाता है। प्रकाश संश्लेषण के द्वारा पत्तियां अपना भोजन बनाती हैं। तो इस प्रकार से ये जटिल ऊतक के दो प्रकार हो गए, जाइलम और फ्लोएम। इसी तरह से सरल ऊतक के तीन प्रकार थे, मृदुऊतक, स्थूल कोण ऊतक और दृढ़ोतक, अर्थात पैरेन्काइमा, कॉलेनकाइमा और स्क्लेरेन्काइमा। तो उनके वीडियो तो अपलोडेड हैं ही, साथ ही साथ जटिल ऊतक का भी वीडियो मेरे चैनल में पहले से अपलोडेड है। जाइलम और फ्लोएम के बारे में भी मैंने डिटेल में बताया हुआ है, वहां से आप पूरा वीडियो देख सकते हैं। तो आज के अंक में इतना ही। अगले अंक की जानकारी के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाले अगले वीडियो की नोटिफिकेशन भी, उसकी जानकारी भी आपको सबसे पहले प्राप्त हो जाए। धन्यवाद।